तो क्लासिफिकेशन को आप लोगों ने अच्छी तरीके से याद करने की कोशिश करनी है, क्योंकि अक्सर औक़ात क्वेश्चन आ जाता होता है। तो क्लासिफिकेशन दो तरह की हो सकती है, एक तो माइक्रोबियल हो सकती है, दूसरी नॉन माइक्रोबियल। माइक्रोब आप लोगों ने चार तरह के पढ़े हुए हैं, bacteria, virus, fungus and protozoa. Simply याद रखना है तो याद रखना है क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस, ठीक है। बैक्टीरिया के अंदर भी दोनों आ जाने, ग्राम नेगेटिव भी आ जाने, ग्राम पॉजिटिव भी आ जाने, याद करने वाली कोई बात ही नहीं है। वायरस के अंदर आ जाएगा herpes simplex virus, herpes zoster virus, ठीक है, दोनों इंपॉर्टेंट है। आगे जाके हम सारे डिटेल में पढ़ेंगे, ये अभी इसमें मैं क्लासिफिकेशन बता रहा हूँ। फिर फंगस के अंदर एस्परगिलस आ जाएगा और कैंडिडा आ जाएगा, यही दो हमने ज़्यादा पढ़े हुए हैं और यही दो याद रखने हैं, ठीक है। और प्रोटोजोआ के अंदर आ जाएगा एकेंथोमेबा स्पीशीज़, आप लोगों ने जो पढ़ा था फ्रेश वाटर प्रोटोजोआ है और वो स्विमिंग के जरिए आंखों में जा रहा होता था, ठीक है, तो ये वो वाला प्रोटोजोआ आ जाएगा। और क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस ईजी है, याद रखने वाली बात ही नहीं है। चार के चार तो हमने पढ़े हुए हैं, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस और प्रोटोजोआ। उनके अंदर herpes simplex virus, herpes zoster virus याद रखना, एस्परगिलस, कैंडिडा और एकेंथोमेबा स्पीशीज़, ठीक है। उसके बाद नॉन माइक्रोबियल की तरफ चलेंगे। नॉन माइक्रोबियल आप लोगों ने ऐसे याद रखना है कि हम बॉडी को बाहर से लेके अंदर की तरफ चल रहे हैं, ठीक है। बाहर सबसे पहले हमारे बाहर आंख में क्या गिर सकता है वो हमने इमेजिन करना है। वो हमारी आंख में गिर सकता है कोई केमिकल, ठीक है, जैसे एसिड कोई गिर जाए या स्ट्रॉन्ग अल्कली कोई गिर जाए, उसकी वजह से जो इन्फ्लेमेशन होगी कॉर्निया की, उसको हम कहेंगे केमिकल की वजह से हुई है, ठीक है। पहला नॉन माइक्रोबियल सोर्स आ गया केमिकल। उसके बाद क्या आ जाता है हमारी आंख की तरफ, सबसे पहले आंख आती है, आईलिड आता है। तो आईलिड के अंदर क्या आएगा, ट्रिकेसिस। ट्रिकेसिस क्या है कि जो हमारा आई ग्लोब है ना, ठीक है, आई ग्लोब के अंदर अगर हमारी जाके आई लैशेज लगनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है, अंदर की तरफ, तो वो ज़ाहिर बात है कॉर्निया को इरिटेट करेंगे, कॉर्निया की इन्फ्लेमेशन करेंगी, तो उस कंडीशन में आईलिड कसूरवार होगा। फिर दूसरा क्या होगा, एंट्रोपियन, जिसके अंदर हमारा आईलिड अंदर की तरफ मूव कर जाता है, आईलिड अंदर की तरफ इवर्ट कर जाता है, ठीक है, वो अंदर की तरफ इवर्ट करेगा, साथ में आई लैशेज भी कर जाएंगे और फिर वो जाके कॉर्निया के अंदर लगेंगी तो मसला मसाइल शुरू हो जाएगा, keratitis हो जाएगा। फिर उसके बाद हमारे आईलिड के बाद क्या आएगा, टीयर फिल्म आती है। सबसे पहले टीयर फिल्म होती है ना एक्सपोज, जो सबसे पहले इन्वायरमेंट को एक्सपोज होती है। टीयर फिल्म के क्या डिसऑर्डर देखने को मिलेंगे, keratitis, कंजक्टिवाइटिस, जिसका जो हमने ड्राई आई सिंड्रोम पढ़ा हुआ है, इसके अंदर हमारी टीयर फिल्म डिस्टर्ब हो जाती है, ठीक है। या ज़ीरोप्थैल्मिया, जिसके अंदर विटामिन ए डिफिशियंसी की वजह से हमारे जो गोबलेट सेल्स हैं वही डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, तो म्यूसिन लेयर नहीं बनती, टीयर फिल्म डिस्टर्ब हो जाती है। फिर उसके बाद हमारा क्या आएगा, सारा कॉर्निया का स्ट्रक्चर छोड़ देना। उसके बाद हमारी आ जानी नर्व्स, जो नर्वस सप्लाई है हमारी कॉर्निया को, उसमें क्या आ जाएगा, एक तो आ जाएगा न्यूरो पैरालिटिक, ठीक है। न्यूरो पैरालिटिक होता है कि जो सेवन्थ नर्व पालसी है, सेवन्थ नर्व का पैरालिसिस हो गया हुआ है, ठीक है। फिर न्यूरोट्रॉफिक अल्सर आ जाएंगे, जिसके अंदर जो ऑप्थेल्मिक हमारी डिवीजन जा रही है ट्राइजेमिनल नर्व की, ठीक है, उसके आगे मसले मसाइल होंगे। ये सारा डिटेल में पढ़ेंगे, सिर्फ अभी आप लोगों ने याद रखना है क्या मसले मसाइल जा रहे हैं। सेवन्थ नर्व का चल रहा है और फिफ्थ नर्व का चल रहा है, न्यूरोट्रॉफिक का फिफ्थ, न्यूरो पैरालिटिक का सेवन्थ नर्व पालसी। उसके बाद सारे छोड़ दो, अब हमारी बॉडी की तरफ आ जाओ, आईज छोड़ दी, इम्यूनिटी की तरफ आ गए। इम्यूनिटी दो तरह के मसले मसाइल कर सकती है, हाइपर सेंसिटिविटी, ठीक है। हाइपर सेंसिटिविटी आप लोगों को पता है कि जब हम हमारी इम्यूनिटी अपने खिलाफ हो जाए तो उसमें दो तरह के होंगे मसले होंगे। एक टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी होगा जिसके अंदर आई जी ई एंटीबॉडीज बन रही थी और मास्ट सेल्स अपनी सिक्रीशन रिलीज कर रहे थे, ठीक है। या फिर टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी जो कि साइटोटॉक्सिक मतलब डिलेड रिस्पॉन्स है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, जिसके अंदर हमारे जो साइटोटॉक्सिक टी सेल्स हैं वो इंटरफेरॉन गैमा और ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर रिलीज कर रहे होते थे, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाएगा हमारे auto immune disorder, hyper sensitivity है immunity related, auto immune disorder है इम्यूनिटी रिलेटेड, उसके अंदर आ जाएंगे मोरन अल्सर्स, ठीक है, और आ जाएंगे कोलेजन डिजीज़, मतलब कोलेजन के खिलाफ अगर एंटीबॉडीज़ बन गई, ठीक है, तो वो एक डिजीज़ होगी। और मोरन डिजीज़ में ऐसे होगा कि जो हमारे केराटोसाइट्स हैं स्ट्रोमल लेयर के अंदर हमने पढ़े थे कि जो कोलेजन के साथ प्रेजेंट होते हैं, अगर केराटोसाइट्स के ऊपर एक एंटीजन होता है नॉर्मली वो एक्सपोज नहीं होता, अगर वो एक्सपोज हो जाए और उसके खिलाफ हमारी एंटीबॉडीज़ बन जाए, ऑटो एंटीबॉडीज़, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे मोरन डिजीज़। ये सारा कुछ डिटेल में पढ़ेंगे हम। फिर उसके बाद आ जाएंगे हार्मोन्स, ठीक है, इम्यूनिटी के बाद हमारे आ गया हार्मोन्स। हार्मोन्स में आ सकता है कि एक्सपोजर थेरेपी, हालांकि इसका रिलेशन ज़्यादातर हार्मोन से नहीं है, सिर्फ मैंने प्रोप्टोसिस याद रखने के लिए ना तो हार्मोन से रिलेशन बनाया, क्योंकि आपको पता है कि हाइपरथायरॉयडिज्म में हमें प्रोप्टोसिस देखने को मिलता है, आंखें बड़ी बड़ी देखने को मिलती हैं, आंखें बाहर की तरफ निकली होती हैं। जब आंखें बड़ी बड़ी होंगी, बाहर को निकली होंगी, तो वो आंखें हमारे आईलिड क्लोज ही नहीं कर पाएंगे और रात को भी आंखें नहीं बंद होंगी, ठीक है। और ज़्यादा देर इन्वायरमेंट को एक्सपो, एक्सपोज रहने की वजह से तो ज़्यादा रिस्क है कि Keratitis हो सके। तो इन पेशेंट में अक्सर औक़ात Keratitis, Keratitis देखने को मिलता है, मतलब एक्सपोजर केराटोथेरेपी है। जितना ज़्यादा एक्सपोजर होगा इन्वायरमेंट को उतने ज़्यादा मसले मसाइल बन सकते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद न्यूट्रिशन आ जाएगी, जो हम क्या खाते पीते हैं, ठीक है। उसके अंदर विटामिन ए अगर डिफिशियंसी आ गई, आप लोगों को पता है कि हमारी नॉर्मल हेल्थ के लिए ऑफ आई विटामिन ए बहुत ज़रूरी है। या फिर प्रोटीन डिफिशियंसी आ गई, आप लोगों को पता है कोलेजन वगैरह स्ट्रक्चर बना रहा है सारा कुछ इसका, अगर प्रोटीन की डिफिशियंसी आ जाएगी तो फिर भी मसले मसाइल शुरू हो जाएंगे। और आप एक mnemonics याद रख सकते हो, ई एन टी, ठीक है, आई नोज थ्रोट, और साथ में चिन भी ऐड कर लेना है, तो आप लोगों के मसले मसाइल हल हो जाएंगे। मतलब ई से, ई से आईलिड, ठीक है, एन से हमारी नर्व्स, ठीक है, टी से हमारे टीयर फिल्म, और सी से केमिकल, एच से हार्मोन्स, आई से इम्यूनिटी, एन से न्यूट्रिशन।